हेलो गाइज वेलकम बेक टू माई चैनल तो गाये वे तो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताने माला हूं कि फेस्बूक पेज को पर्मानेंटली डिलेट केसे करें तो वीडियो शुरू करने से फिले दोस्तों अगर आप अमार चैनल पे नहीं हो तो चैनल को लाइक कमेंट ताकि वीडियो शुरू करने से फेले दोस्तों अगर आप अमार चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो शुरू करने से फेले दोस्तों वीडियो शुरू करने से फेले दोस्तों अगर आप अमार चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइ वीडियो स्टाट करें तो फेस्वुक तो गाइस जैसा कि हमने अपना फेस्बुक का अकॉंट खुल लिया है तो इसके बाद मैं यहां पर थ्री डोट पर क्लिक करना होगा कि ये और इसके बाद हम जाएंगे इसके बाद इसके बाद गाई यहां पर दीक रहा होगा आपका यूवर फोर पेजे समय यहां पर क्लिक करना है तो गाई इसके बाद यहां पर अपने आपके जितने भी पेजे से तो गाई इसके बाद आपके जितने भी पेजे से वो सब यहां पर शो हो जाएंगे तो आपको जो पेज परमानेट ले डिलिट करना उस पर क्लिक करें जैसा कि हमें ये वाला करना है तो हमने इस पर क्लिक किया है तो इसके बाद दोस्तों हमें या पर एडिट पेज पर क्लिक करना होगा edit page फेज क्लिक करने के बाद दोस्तों अमारे पास हमने ये page open हो जाएगा कि इसके बाद हमें थोड़ा scroll down करके सबसे last में सेटिंग का option इस पर क्लिक करना होगा setting की option फेज़ फर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए यह फास्ट इफास जेनरल का उप्शन है हमें इस पर क्लिक करना होगा तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं कि यहां पर आए गया है रिमूव पेज पर्मानेटली डिलीट स्पेशल कलेक्शन तो मैं इस पर क्लिक करना है तो इसके बाद देखिए यहां पर हमसे पूछ रहा है लास्ट बार तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं कि हमारा सामने डिलीट का उप्शन आ गया है तो मैं इस पर पेज को डिलीट कर रहे हैं तो यह देखिए है तो यह देखिए हमार पेज डिलीट हो चुका है यह देखिए हम आपके फ्रीट से बताओंगा weather गर्वसकी आप सब देख सकते हमारा अफ्रे डिलीट हो गया है तो यह देखिए हम अगना प्रीट से वही तो गाइज चलिए अपन फीट से अपने त्री डोट पे जाते हैं और यह देखिए निचे पे जिसका उप्शन है इस पर क्लिक करते हैं तो गाइज जैसे कि आप सब देख सकते हैं कि हमारा वो वाला पेज डिलीट हो गया है तो इस तरह से आप अपने किसी भी पेज को डिलीट कर सकते हैं थेंक्यू गाइज वीडियो अच्छी लगी हो तो तो गाइज इस तरह से आप अपने फेस्बुक की किसी भी पेज को डिलीट कर सकते हैं तो गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें और गाइस वीडियो पूरी इंड तक देखें ताकि आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ जाए